नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TC Fashion में। पिछले वीडियो में जैसा कि हमने इसकी कटिंग करी थी, वो वीडियो नहीं देखा, ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। इस वीडियो में हम इसका ताबीज बनाएंगे, कुर्ते का सामने का ताबीज किस तरीके से बनता है इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप आपको बताएंगे। तो यहाँ पर देखिए, सामने की जो कुर्ते की पट्टी होती है ताबीज वाली, वो आप एक इंच की भी डाल सकते हैं और एक इंच एक सूत की भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने डाली है एक इंच आधा सूत की पट्टी, ये हमने काटी है, ओके। और आधा सूत हमारा कपड़ा बढ़ जाता है, क्योंकि इसके ऊपर जब हम रख के और चिपकाएंगे तो एक इंच एक सूत हमारी कंप्लीट हो जाएगी ये, ओके। तो चौड़ाई आपको इतनी ही रख देना है। उसके बाद इस तरीके से आपको डबल करके और नोक बना लेनी है। और ये सामने की जो शर्ट में पट्टी पड़ती है ये वो है, इसका ये हमने कपड़ा निकाल लिया है और इसकी चौड़ाई हमने रखी है साढ़े तीन इंच। इसको चिपकाएंगे और बाद में जितना कपड़ा होगा बढ़ती हम उसको छांट देंगे, ओके। तो इसको हम हटा देते हैं। ये हमारा दूसरी तरफ का बटन वाला जो ताबीज होता है, छोटा सा बनता है, वो उधर साइड का है। तो इसकी जो चौड़ाई हमने रखी है वो रखी है दो इंच या दो इंच में एक सूत कम, इस इतनी रख सकते हैं। और लंबाई में लगभग तेरह इंच काट लें, ऐसे ही बाद में जितना भी बचेगा फालतू ऊपर का निकाल देंगे। तो अब हम सबसे पहले सामना अपना उठाते हैं, इस तरीके से आपको उठाना है। और ये जो, और यहाँ पर बीच सेंटर का निशान है और यहाँ पर एक कुटका लगा लेना है। और ये देखिए बीच सेंटर का ही निशान है। उसके बाद ये देखिए लाइन है, बीच सेंटर की लाइन है। तो हमको क्या करना है, लाइन के ऊपर नहीं काटना है, जिधर हमारी पॉकेट लगती है उधर वाला हिस्सा हमारा कम रहेगा, यानी कि जिधर साइड में ये चौड़ा वाला ताबीज लगता है उधर का हिस्सा हमारा कम रहेगा। क्यों रहेगा कम, वो भी मैं आपको बता दूं, क्योंकि ये एक तरफ तो हमारा एक इंच एक सूत का ताबीज लगता है और एक तरफ हमारी आधा इंच की पट्टी लगती है इधर साइड की। तो जो हमारा सामना है वो छोटा बड़ा ना हो, इसलिए हमको क्या करना होता है, हमको ताबीज जो है इधर हटा के काटना होता है एक पैर, ताकि एक पैर हमको इधर साइड में बढ़ती कपड़ा मिल सके, ताकि हमारे सामने दोनों तरफ के बिल्कुल बराबर आए और जो पट्टी है वो बीचों बीच सेंटर में आना चाहिए इस तरीके से। अब यहाँ से हम रखेंगे, देखिए ग्यारह इंच का ताबीज, जो बड़ा साइज होता है तो उसमें ग्यारह इंच का ही ताबीज रखा जाता है। तो इस तरीके से हमको सीधा काट लेना है। यहाँ पर आए, इधर साइड में हम कट देंगे, ये कटिंग हो गई। तो अब इस तरीके से हम इसको चिपका लेते हैं। देखिए हमने इधर साइड में कम रखा, इधर साइड में ज़्यादा रखा, जैसा हमने रखा है ऐसा ही रखना है, क्योंकि फोल्ड करने के बाद आपकी ये वाली जो साइड है वो इस साइड में आना चाहिए, समझ गए ना। उल्टी नहीं बनाना है आपको, ऐसा ही रखना जैसे हमने रखी है। ऐसा नहीं है इधर वाला ये हिस्सा है, ये ये छोटे, ये कम दबाव वाला हिस्सा है, ये इधर इधर चिपका दें, ऐसा नहीं करना है आपको, इधर ही रखना है, इधर साइड में। उसके बाद हम पानी लगाएंगे, या क्योंकि इसमें कॉटन का है तो इसमें पानी लगा के फोल्ड करेंगे तो ज़्यादा अच्छा फोल्ड होगा। उसके बाद इस तरीके से हम उसके बाद सवा इंच यहाँ नोक से सवा इंच जो है निशान लगाएंगे और इसको काट देंगे। देखिए इसमें भी हमने पैर का रखा है दबाव और इसको काट देना है। उसके बाद इस तरीके से फोल्ड करेंगे। और ये ताबीज तोड़ दिया। तो देखिए इसको हमको ऐसे रखना है। अब हम बाहर के लिए इसको पलट देंगे। दो तीन तरीके से ये बनता है ताबीज। नाखून लगाएंगे। उसके बाद अब हम इस पर सिलाई लगा देते हैं। जब आप इसको लगाएं तो नीचे वाले पल्ले को खींचते रहें, इससे आपको ये पट्टी है काफ़ी अच्छी लगेगी। अब जो है इसको पलटना है, पलट के हमको बाहर के लिए पलटना है। तो इसको सबसे पहले अब हम कंप्लीट करते हैं। तो यहाँ पर चाहें तो चाक से निशान लगा लें आप। उसके बाद पैर से पैर का दबाव इसको रखें, बाकी छांट दें।
उसके बाद क्या करेंगे, इधर साइड में लपकी सिलाई लगाएंगे। इसको सीधा करना है और लपकी सिलाई लगा लेना है। चाहे तो आप लगा सकते हैं और नहीं लगाना चाहते हैं तो ना लगाएं। उसके बाद ये देखिए उल्टी तरफ हमने रखा है और ये ताबीज है। और यहाँ से ये देखिए, यहाँ से ऐसे करके हमको रखना है ये, ओके। इस तरीके से हमको ये रख देना है। रखने के बाद ऐसे करके हम इसको ऐसे रखेंगे और बाकी देखिए फालतू जितना है वो सब ऊपर निकल गया है, तो इसलिए यहाँ पर कट देंगे, नाखून लगाएंगे। उसके बाद हमको पलट देना है, इसको बाहर के लिए कर देना है। ये देखिए ये यहाँ पर है ये हिस्सा, तो हमको यहाँ इससे जो है थोड़ा सा ऊपर लगाना होता है एक सूत। इससे क्या होता है हमारा पूरा का पूरा ताबीज यहाँ पर दब जाता है। तो देखिए यहाँ से कितना आएगा, डेढ़ इंच पूरा आ जाएगा नोक से यहाँ तक। तो ताबीज में झोल वगैरह नहीं आना चाहिए। और देखिए हम दोनों हाथों से पकड़ें, इधर साइड में इधर साइड में, ताकि नम वगैरह ना आए। उसके बाद इसको बराबर करना है और ऐसे रखेंगे और इसको बिल्कुल बीचों बीच में इसको रख देना है और इसको सीधा रखना है बिल्कुल। देखिए ये नोक बिल्कुल भी सेंटर पे आ रही है, है? तो ये वाली सिलाई लगाई, उसके बाद सीधा बिल्कुल ऐसे रखा ताबीज, नम वगैरह नहीं आना चाहिए।
और इसको अब हम डबल सिलाई कर देंगे। सिलाई के ऊपर ही सिलाई रहे, इसका ध्यान रखना है, डबल अगर कर रहे हैं तो। और ये रहा हमारा उल्टी तरफ का मार्जिन, इसको छांट देना है। तो ये हमने पट्टी यहाँ पर कंप्लीट कर दी, इसको छांट देना है। और इस तरीके से इधर साइड में आई है, इस तरीके से ये इधर साइड में। तो देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ बनी हुई है। तो इसी तरीके से आपको बनाना है, बहुत ही इजी तरीका है। और पिछले वीडियो इसके नहीं देखें कटिंग वगैरह के और नाप कैसे लेते हैं तो ज़रूर देखिएगा। और नेक्स्ट वीडियो में हम इसके बाकी का काम करेंगे, इसमें पाकिट वगैरह लगाना है और इसकी नाखूनी वगैरह किस तरीके से मोड़ते हैं, सब कुछ इसमें मतलब पूरी सीरीज हम चला रहे हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल को पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि आने वाले सारे वीडियो आपको इसी के मिलेंगे और इससे जो है आपको स्टेप बाय स्टेप सब कुछ समझाते रहेंगे। तो दोस्तों पिछले वीडियो नहीं देखें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएंगे, ऊपर आई बटन में और एंड स्क्रीन में मिल जाएंगे, और चैनल पे जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो ये अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।